कि सब्सक्राइब को नमस्कार स्वागत हैं आपका मारी यूट्यूब चैनल जे जे क्लासेज में वाड में आज हम हल कर रहे हैं पहल टू ब्रिज कार्य पुस्ति का गणित कशा तीन दोजार बाइस आईए इसमें आप हल करेंगे कार्य पत्रक चोंसट पैंसट श्यांसट शंसट अडशट और आखल जो पेज नमबर इक्राणवें से लेकिश्याणवें तक हैं आईए शुरू करें इससे पहले आप चैन कि यह आने वाले हला आपको मीलते रहें कार्य पत्रक चोंसट शाइब दक्स्ता शीदी और गुमावदार रेखां के बीच अंतर कर सकें परेखले इयागे चित्र को रेका है, तो इस मेटके में दिखें, गुमावदार रेका है, एक, निचे वाली दो, इस साइड की तीन, या गई चार, उपर, पांच, तो इसमें गुमावदार रेका हैं, पांच, सीद्धी रेका हैं, एक भी नहीं है, जीरो, इसमें देखें सीधी रेका हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ सीधी रेका है गुमावदार रेका है जीरो अगला है इस बॉक्स में सीधी रेखा हैं बारा चार उपर चार निचे दो इस साइड में और दो इस साइड में बारा रेखा हैं सीधी रेखा 12 गुमावदार जीरो इस पत्य में गुमावदार रेखा है देखिए यहां से यह एक यहां से इधर तक दो दो रेखा गुमावदार सीधी एक दो तीन तीन है सीधी रेखा अगला है प्रस नमबर दो दिये गए अंग्रेजी के एक्सरों में सीधी रेका से बने एक्सरों पर गोला लगाएं केवल सीधी रेका से बनना होना है H है N है इस पर गोला लगाएं T पर गोला लगादें तीश्रा है दिये गे एंगरेजी के एक्सरों में जो अक्सर सीधी और गुमावदार रेखा दोनों से बने हैं उन पर गोला लगाएं सीधी गुमावदार से D, G और P तीनों पर गोला लगादें कार्य पत्रक 65 देखते हैं दक्स्ता द्वियायामी आकर्तियों की पेचान कर सकें पहला आकर्तियों को देखकर आकार के आदार पर संख्या लिखें अब इस आकर्ति में हमें देखिए आकार है गोला गोले कितने हैं इस चित्र में देखें गिनने हैं तो इसमें गोले हैं एक दो और एक तीन तीन लिखें आयत यहां है देखी एक दो तीन चार पांच छे चे आयत और वर्ग है एक दो तीन तीन लिखें प्रस नमबर दो समानाकार की वस्तों को मिलाएं इस वर्ग को वर्ग से मिलादें त्रीबुज को त्रीबुज से मिलाएं गोले को गोले से, आयत को आयत से, और इस त्रीबुज को त्रीबुज से मिला दे काहरे पत्रक श्यासथ, दक्सता, द्वी आयामी आकरतियों के कोने और कोने और किनारे की पेचान कर सकें निद्धी के पास कुछ आकरतिया है, इन्हें पेचान कर तालिका परने में मदद कीजिए, यह है आयत, त्रीबुज वर्ग और वरित और वर्ग आकरतिया है, यह हैं देखिए, यहां आयत लिका हुआ है, आयत कैसा है, इसका नाम है आयत, कोने कितने हैं, इसके एक, दो, तीन, चार, चार भुज़एं वर्ग में जीरो कोने, जीरो भुज़एं, त्रीबुज में तीन कोने हैं, तीन, भुज़एं हैं, एक, दो, तीन, तीन भुज़एं वरक में चार कोने और चार बुज़ें प्रस नमबर दो मिलान कीजिए इसको मिलान करना है चार कोने और चार बुज़ें से इसको मिलान करना है तीन कोने तीन बुज़ें से इसको मिलाना है सुन्य कोने सुन्य बुज़ें इसको मिलाना है चार कोने और चार बराबर बुज़ेंऄं। कारेपतरक संसैट, दक्स्ता, त्रियायमी आकर्तियों के तल को छाप कर द्यायमी आकर्तियों के पैचान कर सकें। पहला, दी गई वस्तों के तल की द्यायमी आकर्ति का नाम लिखें। यह व्रित वर्ग आयत यह त्रिवुच वस्तों के नाम और आकरती यह कटोरी वर्ग जैसी माचिस्की डिब्बी आयत जैसी गिलास वरत जैसा रबड है आयत जैसा, पतंग है वर्ग जैसा, पासा है वर्ग जैसा, फुटा या स्केल ये है आयत जैसा, कप है वृत जैसा, पुस्तग होगी हमारे आयत की जैसी खार्य पत्रक 68, दक्स्ता, त्रियायमी आकर्तियों के तल को छाप कर द्वयायमी आकर्ति की पैचान कर सकें पहला, निचे दिये गए चित्र में कितनी सीधी रेकाए हैं तो इसमें हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे, तो यहां छे सही, खे, खे में राइट करें और यहां लिखे, खे अगला है, निचे दिये गए चित्र में कितनी गुमावदार रेकाए हैं, एक, दो, तीन, चार और पांच, यहां गे सही है, पांच लिखे, गे प्रस नमबर तीन किस आकर्ती में सिर्फ सीधी रेका हैं तो आकर्ती है खे इसमें केवल सीधी रेका हैं बाकी सब में टेड़ी टेड़ी रेका भी है या लिके खे वे संचा जिसमें एक भी सीधी रेका नहीं है तो वे संचा होगी आठ या लिके के के साई, वे संचा जिसमें एक भी गुमावदार रेका नहीं है, वो संचा चार है, खे राइट, या लिके खे, आकलन आठ, पतंग में कुल कितने कोने हैं, साई उत्तर पर साई का निसान लगाईए, तो पतंग में कोने गिनने हैं, अंदर देखिए, एक, दो, तीन, चार कोन अंदर है, बार है, पांच, छे, साथ, आठ, तो यहां लिके आठ, आठ राइट है, प्रस नमबर दो, किस वस्तु में एक भी कोना नहीं है, राइट का निसान लगाईए, तो देखिए, इस गोले में एक भी कोना नहीं है, तो यह गे साई है, इसमें राइट लगाते हैं, किस वस्तू को चापने पर आयत की आकरती प्राप्त होगी वो है के इस इट को चापने पर अगला है चोता किस वस्तू को चापने पर वर्ग की आकरती प्राप्त होगी इसमें के राइट है इसको चापने पर वर्ग मिलेगा ये था कारिपतरक 64, 65, 66, 66, 68 और आंकलन 8 का हल स्क कायर्य पत्रक और सभी आंकलन के हल करके एक साथ लाल रखे हैं यहां से आप सभी के हल एक साथ भी देख सकते हैं हल अच्छा लगा हो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद